हेलो नमस्ते all my YouTube family members आपके लिए बहुत ही शानदार वीडियो मैं बना रही हूँ, जिससे आपको सीखने का मौका मिलेगा कि पैसों के रिलेटेड हम अपनी आदतों में बदलाव कैसे लाए। अभी आप सभी लोग जानते हैं कि दिवाली आने वाली है और उसके पहले क्यों ना हम अपनी आदतों में बदलाव लेकर आए। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि दिवाली के पहले सभी लोग अपने घर को क्लीन करते हैं, साफ सफाई तो शुरू हो चुकी होगी, आप लोग शॉपिंग करते हैं, ढेर सारी तैयारियां करते हैं। तो क्यों ना हम अपने पैसों के फ्रीक्वेंसी को बढ़ाने के लिए अभी से तैयारी करें। अगर आप करना चाहते हैं इस चीज़ की तैयारी कि आप पैसों को ज़्यादा से ज़्यादा अपने जीवन में इनवाइट करें, तो इसके लिए मैं आपको टोटल तीन ऐसी आदतें बताने के लिए जा रही हूँ जो आज से ही आपको अपनाना ज़रूरी है, क्योंकि ये आदतें मैंने जब से अपनाई हैं मेरे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बदलाव आए हैं। इस दुनिया के जितने भी रिचेस्ट पर्सनालिटीज़ हैं वो लोग इन सारी चीज़ों को वाकई में फॉलो करते हैं और पैसों की फ्रिक्वेंसी के ऊपर, ओके, पैसों की जो हमारी तरंगें बनी हुई है उसके ऊपर बहुत अच्छे से काम करते हैं। तो अगर आप पैसों की फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाहते हैं तो ये तीन प्रकार की आदतें आपके जीवन को बहुत ज्यादा बदल सकती है। अगर आपके पास डायरी पेन होगा तो जरूर से आप लिख सकते हैं। पहली आदत के बारे में मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। आप जो भी पर्स रखते हैं उसमें हमेशा, मैं कह रही हूँ हमेशा दस हजार रुपया कैश जरूर रखें। आप में से बोलेंगे कि मैडम मेरी खुद ही दस हजार रुपये सैलरी नहीं है तो क्या करूँ, तो मिनिमम ओके कम से कम तीन हजार रुपया तो आपको अपने पर्स में रखना ही है। ओके, ये एक रूल है, क्योंकि जब हमारा पर्स पैसों से भरा हुआ रहता है तो हमारी पैसों की फ्रीक्वेंसी अपने आप हायर फ्रीक्वेंसी होती है, हमें बहुत अच्छा फील होता है, हमें रिच फील होता है। ओके, मैंने कई लोगों को देखा है जो लोग पर्स में पैसों को नहीं रखते हैं, पर्स खाली रखते हैं। इस वजह से होता ये है कि हमारा जो माइंडसेट है वो भी खाली हो जाता है, हमारे माइंड में आइडियाज़ नहीं आते हैं, तो ये कहीं ना कहीं साइकोलॉजिकल रोल प्ले करता है। ओके, सो पर्स में दस हज़ार रुपया अगर पॉसिबल है तो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगी कि ज़रूर से रखिए ten thousand rupees cash. Okay, अलग अलग प्रकार के नोट आप रख सकते हैं, five hundred, hundred, two hundred, जैसा भी आपको ठीक लगे। Okay, so this is very very important habit जो आपको रेगुलर अपनाना है। अब होता कुछ ऐसा है कि जैसे मान के चलो आप शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं, कहीं कुछ खरीदने जा रहे हैं, तो आपने मान के चलो टेन थाउजेंड रुपीज पर्स में कैश तो रखा, आपने हैबिट तो डाल ली, लेकिन वो खर्चा हो गए। जैसे मान के चलो आपने ढाई हजार रुपए की कहीं शॉपिंग कर ली, ओके, तो आपको क्या करना है, तुरंत उसी दिन एटीएम में जाकर ढाई हजार रुपया निकालना है और टेन थाउजेंड रुपीज मिनिमम आपको कैश रखना है।
ओके, जो लोगों के लिए टेन थाउजेंड पॉसिबल नहीं है, कम से कम तीन हजार रुपया कैश रखना शुरू करें। ये आप रखिए, करके देखिए, तब जाके आपको अंडरस्टैंड होगा कि मैं क्या कह रही हूँ। आपके मनी की फ्रीक्वेंसी आपके सपनों की फ्रीक्वेंसी से मैच होना बहुत जरूरी है दोस्तों। It is very very important. Okay, so Diwali आने के पहले इस आदत के ऊपर काम करना शुरू करें। Okay, this is the number one and top number one habit जो आपको अपने जीवन में अपनाना है। इससे आपके जीवन में वाकई में बहुत बदलाव आएंगे। हमारे टू टू डेज के जो वर्कशॉप्स होते हैं, मनी रिचुअल के वर्कशॉप्स होते हैं, जिसमें मैं गाइड करती हूँ लोगों को इस टेक्निक के बारे में जो मैं आज आपको इस वीडियो में बता रही हूँ। ये टेक्निक के बारे में मैं लोगों को बहुत डिटेल में सिखाती हूँ, बट यहाँ पर मैं वीडियो में आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि जब आप इस आदत को अपना लेते हैं तो आपकी फ्रिक्वेंसी वाकई में हायर लेवल तक पहुंचने लग जाती है। So this is the number one habit जो आज से आपको तैयार करना है, अपने लिए रेडी करना है। पर्स को हमेशा पैसों से भर कर रखिए। Okay, so top number one habit आपने क्या समझा, कमेंट करके जरूर से बताएं। दूसरी आदत के बारे में मैं आपसे यहाँ पर शेयर करने के लिए जा रही हूँ जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिए। जैसे हम मॉर्निंग में उठते हैं तो हम अपने फ्रेंड्स लोगों को, अपने मम्मी पापा को, अपने परिवार में जितने लोग हैं सबको गुड मॉर्निंग विश करते हैं, है ना। तो आज से आपको एक आदत लगाना है और वो ये कि जब आप सोकर उठे तो पर्स में से पैसों को निकाल कर उन्हें कहना है good morning money, great morning money, I love you money. So हमें पैसों को रिस्पेक्ट देना है। जो इंसान पैसों को रिस्पेक्ट देता है उसके पास पैसा भरपूर मात्रा में आता है। सो, आज से आपको ये दूसरी आदत भी अपनानी है एंड that is पैसों की रिस्पेक्ट करना शुरू करें। हर सुबह सोकर उठने के बाद जैसे ही आप उठते हैं आपको पर्स से पैसे निकालना है और बोलना है गुड मॉर्निंग money, यस, और एक्साइटमेंट के साथ, और आपको विजुलाइज करना है कि आपके पास ढेर सारा पैसा है, बहुत सारा खजाना है आपके पास। ओके, सो जब आप गुड मॉर्निंग विश करते हैं तो इससे ये साबित होता है कि आप पैसों की रिस्पेक्ट कर रहे हैं। अब इसमें मैं आपको एक आइडिया देना चाहती हूँ, अगर आप चाहे तो इसे अप्लाई कर सकते हैं। जहां पर आप सोते हैं तो तकिए के नीचे आप अपना पर्स रखकर सो सकते हैं, ताकि जैसे ही आप उठे उसमें से पैसे निकालकर आप तुरंत उसे विश कर सके। अगर ये पॉसिबल नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, जहां कहीं पर भी आप पर्स रखते हैं वहीं पर रखिए। सोकर उठने के बाद इस आदत को जरूर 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 से अपनाएं, क्योंकि ये आदत आपके जीवन में बेहतरीन बदलाव ला कर देगी। तीसरी आदत मैं जो चाहती हूं कि दिवाली के पहले ही आप अपने अंदर डाल दीजिए and that is positive money affirmation. Yes दोस्तों, आपको क्या करना है, पॉजिटिव moneyaffirmations लिखना है रोजाना, कम से कम पांच पॉजिटिव सकारात्मक आपको पैसों के रिलेटेड अफर्मेशंस लिखना है। जैसे कि पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, पैसा मेरे पास हर बार आता है, पैसों में बढ़ोतरी होते जा रही है, मेरा बैंक बैलेंस बढ़ते जा रहा है, हर दिन बढ़ रहा है। तो ये जो आप मेरी बातों को सुन रहे हैं, this is the positive moneyaffirmation. आपको ये तीसरे नंबर की आदत अपनाना है। रोज सुबह उठकर सकारात्मक पैसों के रिलेटेड अफर्मेशंस को लिखना है। अब वो हर दिन अलग-अलग हो सकते हैं, सेम हो सकते हैं, डजेंट मैटर। पैसों के रिलेटेड सिर्फ सकारात्मक बातें कि मेरे पास पैसा ढेर सारा आ रहा, आ रहा है, पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, मेरे पास हर महीने ज़रूरत से ज़्यादा पैसा आ रहा है। यस, तो जो भी आपको ठीक लगते हैं वैसे अफर्मेशंस आपको लिखना है। ये तीन ऐसी आदतें हैं दोस्तों जो आपके जीवन में भरपूर मात्रा में बदलाव लेकर आ सकती है। सो ये वीडियो मैं आप लोगों के लिए इसलिए बना रही हूँ क्योंकि वाकई में दोस्तों मैं चाहती हूँ कि दिवाली के पहले आप अपने पैसों के प्रति ऊर्जा को पूरी तरह से सकारात्मक बनाएं और अपने ऊपर ज़रूर से काम करें। Okay, so thank you so much. कौन सी तीन आदतें मैंने इस वीडियो में बताई है कमेंट करके ज़रूर से बताना है आपको, और कितने लोग हैं एक्साइटेड इन तीनों आदतों को अपनाने के लिए बताइए कमेंट बॉक्स में। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़रूर से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली बार मुझे सुन रहे हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस हम बनाते हैं ताकि आपका माइंडसेट में इम्प्रूवमेंट हो सके। Thank you, thank you, thank you.